झारखंड में जब से बीजेपी की सत्ता से विदाई हुई है और महागठबंधन ने सरकार बनाई है, तब से हेमंत सोरेन सरकार बीजेपी के तल्ख तेवर झेल रही है। विपक्ष सोरेन के मंत्रिमंडल विस्तार में हो रही देरी को लेकर सरकार पर बरस रहा है, जिसे लेकर अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी विपक्ष को करारा जवाब दिया है। साथ ही जल्द कैबिनेट विस्तार के संकेत भी दिए हैं। झारखंड में पैंसठ पार का नारा देकर विपक्ष को घेरने वाली बीजेपी के सारे अरमान 23 दिसंबर को धराशायी हो गए और जेएमएम के नेतृत्व वाले महागठबंधन को शानदार जीत हासिल हुई, जिसके बाद हेमंत सोरेन ने सूबे के नए मुख्यमंत्री के तौर पर शपथ ली। लेकिन हार को पचा नहीं पा रहा विपक्ष बार बार सोरेन सरकार पर सवाल उठा रहा है। बीजेपी सोरेन कैबिनेट के विस्तार में हो रही देरी को लेकर सरकार को घेर रही है। विपक्ष का कहना है कि मंत्रिमंडल का विस्तार नहीं होने से सूबे का काम प्रभावित हो रहा है, जिसके चलते अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने विपक्ष को करारा जवाब दिया है। दरअसल हाल ही में विपक्ष ने सरकार को घेरते हुए कहा था कि सोरेन की सरकार सिर्फ ट्विटर के जरिए चल रही है। इस आरोप पर मुख्यमंत्री सोरेन ने कहा कि ट्विटर से ही सही सरकार तो चल रही है, परिणाम भी दे रही है। हेमंत सोरेन ने कहा कि ये सुनने वाली सरकार है, सबकी सुनेगी और सबको साथ लेकर चलेगी। पांच साल में जो हाल राज्य के हुए हैं उसे भी ठीक किया जाएगा। लोगों से मिल रहा हूं और उनकी समस्याओं का समाधान करने में जुटा हूं। लोगों की समस्याओं का समाधान हो, यही मेरी और सरकार की प्राथमिकता है। जनता का काम हर हाल में होना चाहिए। इसके साथ ही सीएम ने मंत्रिमंडल का विस्तार जल्द हो जाने के भी संकेत दिए। वहीं सूत्रों का कहना है कि 25 जनवरी की दोपहर तक मंत्रिमंडल विस्तार हो सकता है। आधिकारिक सूत्रों का कहना है कि मुख्यमंत्री दिल्ली में कांग्रेस के शीर्ष नेताओं के साथ मंत्रिमंडल विस्तार और विभागों के बंटवारे पर विचार करने के बाद 21 जनवरी को रांची लौटेंगे। इस बार बंटवारे पर अंतिम फैसला हो जाने की पूरी संभावना है। ऐसे में अब कैबिनेट विस्तार पर अंतिम मुहर कब लगती है और हेमंत सोरेन की पूरी टीम कब तक तैयार होती है, इस पर सभी की निगाहें टिकी हैं।